Friends, welcome to my YouTube channel. झटपट बनाए इस तरीके से मुँह में घुल जाने वाली बैंगन की सब्ज़ी। उसके लिए सबसे पहले तो बैंगन को इस तरह से कट करना पड़ेगा ताकि ये जल्दी गल जाए और ऐसे हो जाए कि मुँह में जाते ही घुल जाए, इसलिए इनको इस तरह से कट करना है। तो सारे बैंगन को मैं वीडियो लंबी नहीं हो इसलिए मैंने फास्ट कर दिया है। तो सारे बैंगन को इस तरह से मैंने कट कर लिया है। आवश्यकता अनुसार मैं बैंगन लेके सब्ज़ी बना सकते हो। फ़िलहाल मैंने चार पाँच बैंगन लिए थे तो इनको इस तरह मैंने कट कर लिया है। इधर लहसुन, प्याज, हरी मिर्च को भी मैंने अच्छे से बारीक कर लिया है। अब चढ़ा दूँगी मैं कढ़ाई। कढ़ाई में डाल दूँगी एक चम्मच ऑयल। अब इसमें डालूँगी मैं जीरा, एक चम्मच जीरा, लहसुन, प्याज, हरी मिर्च बारीक करी हुई। बैंगन की सब्ज़ी में जितना ज़्यादा लहसुन प्याज डालोगे सब्ज़ी में उतना ही ज़्यादा बढ़िया टेस्ट आएगा, क्योंकि बैंगन की सब्ज़ी में जितना मसाला रहेगा उतनी बढ़िया सब्ज़ी बनती है। तो लहसुन प्याज भुन चुके हैं, अब इसमें डाल दूँगी मैं बैंगन। सारे इसी तरह के बैंगन के टुकड़ों को इसमें डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें डाल देंगे मैं स्वाद अनुसार नमक, और नमक को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। नमक पहले इसलिए डाल दिया है ताकि बैंगन अच्छे से गल जाए। तो इस तरह बढ़िया से मिक्स करके और इसको एक प्लेट से कवर कर देंगे या ढक देंगे दो मिनट के लिए। तो ये दो मिनट बाद अब इसको वापस चेक करेंगे। तो ये देखिए बैंगन हल्के हल्के से पकने लग गए हैं। अब इसमें डाल दूँगी मैं टमाटर। तो यहाँ मैंने दो टमाटर लिया है। टमाटर को भी इसी शेप में काटा है जिस तरह से मैंने बैंगन को काटा था। तो ये दो टमाटर काट के मैंने इसमें डाल दिए हैं। अब इसमें डालूँगी मैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मिर्च तीखी रखनी है, बैंगन की सब्ज़ी में तीखी मिर्ची अच्छी लगती है, तभी सब्ज़ी में अच्छा टेस्ट आएगा। तो इस तरह से मिक्स करके बढ़िया से मिक्स करेंगे और इसको दो मिनट के लिए फिर इसको ढक देंगे। तो इस तरह मिक्स करके अब मैं इसको वापस से ढक दूँगी। तो दो मिनट के बाद वापस चेक करेंगे, जिससे ये चिपके नहीं। तो बीच में एक बार और चेक करना है। और इस तरह से अच्छे से मिक्स करके हिला के देखिए सब्ज़ी अपनी पकने लग गई है। बैंगन तो सारे घुल गए हैं बढ़िया से। तो इस तरह झटपट बनाइए बैंगन की सब्ज़ी बिना किसी मेहनत के। बहुत ही कम मेहनत लगती है इसे सब्ज़ी बनाने में। अब इसको वापस एक मिनट के लिए वापस इस तरह से ढक दूँगी। तो ये अपन एक मिनट बाद वापस इसको चेक करेंगे। तो ये आप देख सकते हो, अपनी सब्ज़ी अच्छे से बनके तैयार हो चुकी है। बिल्कुल ही बैंगन, टमाटर सब इस तरह से घुल गए हैं, अच्छे से पक गए हैं। तो ये अपनी सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thanks watching for my video. हम इसको एक टमाटर का टुकड़ा डाल के गार्निश करूँगा।